अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं हाज़िर हूँ न्यू recipe के साथ और वो है chocolate and vanilla marble cake and cupcakes. इसके इंग्रेडिएंट्स हैं जी। Baking powder one and half tablespoon, baking powder one and half tablespoon, salt one pinch, vanilla essence one teaspoon, butter two hundred gram चाहिए हमें, baking soda one pinch, cocoa powder one and half tablespoon, milk चाहिए हमें थोड़ा सा अकॉर्डिंग टू यूज़ हमें चाहिए, एग्स टू चाहिए, शुगर वन कप और फ्लावर चाहिए हमें वन कप। जी तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, आप इसका स्नैपशॉट भी ले सकते हैं। वन बॉल लें, इसके अंदर जी हम ऐड करेंगे एग्स, शुगर एंड बटर। आप देख रहे हैं मैंने शुगर ऐड कर दी है और ये मैंने बटर जो है वो मेल्टेड लिया है। थोड़ा सा आप इसको जो है वो माइक्रो में हाफ मिनट जो है वो लगा लें। अब इसको हम बीट करेंगे और बीट इसको बहुत अच्छे से करना है कि शुगर, एग और बटर जो है वो बिल्कुल मिक्स हो जाएं। इसके अंदर अब ऐड कर रही हूँ वनीला एसेंस और इसको हम बीट करेंगे ताकि ये तीनों चारों चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये हो चुका है हमारा बीट। अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं। अब जो फ्लावर है उसके अंदर हम बेकिंग पाउडर, सॉल्ट और बेकिंग सोडा जो है उसको मैं छान के जो है वो ऐड कर देती हूँ और इसको मिक्स कर लेंगे। फ्लावर मैंने पहले ही छान लिया था। अब जी ये हमारा जो मिक्सचर था इसके अंदर मैं फ्लावर जो है वो ऐड कर रही हूँ। मैदा ऐड करते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। सॉफ्ट हैंड के साथ आप इसको मिक्स करते जाएं और इतने अच्छे से मिक्स करना है कि इसके अंदर मैदे के लम्स ना बने। ये मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करके इसको थोड़ा सा थिन बनाऊंगी। थोड़ा सा पतला कर लिया है। अब और थोड़ा सा दूध ऐड कर लेती हूँ। अब मैंने बैटर को डिवाइड कर लिया दो हिस्सों के अंदर। आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर एक हिस्से में मैं कोको पाउडर ऐड करके इसको मिक्स कर लूँगी और अगर ये गाढ़ा है तो इसमें आप थोड़ा सा मिल्क ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना, जैसे मैंने किया है। अब एक मोल्ड लिया है, इसको हम ग्रीस कर रहे हैं। जी ये आप देख रहे हैं मैंने इसको अच्छे से ग्रीस करके इसके अंदर जी बटर पेपर लगा दूँगी। ये बटर पेपर चला गया। इसको अच्छे से सेट कर लें और इसको भी ऊपर से भी ग्रीस कर लें।
आज जो है वो मैं अवन में नहीं बना रही, मैं कढ़ाई के अंदर ही अपना केक जो है वो रेडी कर रही हूँ और आपके सामने बनाऊंगी। अच्छा जी, अब दोनों जो बैटर थे, अब हमने इनकी लेयर लेयरिंग करनी है। पहले हमने नीचे वनीला वाला ऐड कर लिया, अब उसके ऊपर जो है वो हम चॉकलेट वाला ऐड करते जाएंगे और इसी तरह वन बाय वन हमने सारा इसके अंदर मिक्सचर जो है वो ऐड कर देना है, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। ठीक है जी, ये देखें, वनीला चॉकलेट वनीला चॉकलेट, इसी तरह हमने ये सारा ऐड करते जाना है। ये सारा ऐड हो चुका है। अब एक टूथपिक लेनी है, उसके साथ आपने, मैंने ज़रा ये ऊपर ऊपर से किया, लेकिन आपने बिल्कुल डीपली जाके जो है इसकी ये लाइनिंग देनी है। जब डीपली लाइनिंग देंगे तो अंदर जो है वो बहुत अच्छे से इसका जो है वो लाइंस बन जाएंगी। बस पता नहीं मुझे क्या हुआ कि <laughs> मैंने ऊपर ऊपर से दे दी, लेकिन आपने ये गलती नहीं करनी और आपने डीपली लाइंस इसकी देनी है। अच्छा जी, अब मैंने एक कढ़ाई के अंदर नीचे सॉल्ट डाल लिया है और उसके ऊपर एक स्टैंड रख दिया है और अब मेरा मैंने उसको प्री हीट कर लिया था। अब मोल्ड मैंने इसके अंदर रख दिया है और इसको हम कवर कर देंगे थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए। थर्टी मिनट्स के बाद आप चेक कर लीजिएगा, अगर हमारा रेडी हुआ तो आप केक रेडी हुआ तो उसको निकाल लीजिएगा। केक हमारा बनने के लिए उधर जा चुका है। अब मेरे पास कुछ बैटर बच गया था तो मैंने ये जो cupcakes हैं ये बना रही हूँ। इससे मैंने नीचे वनीला डाला है और ऊपर जो है वो चॉकलेट बैटर ऐड कर रही हूँ। ये दो कलर्स में बहुत अच्छे से cupcakes बनते हैं। अवन मैंने प्री हीट कर लिया 180 डिग्री के डिग्री पे 10 मिनट्स के लिए। अब हमारे cupcakes जो हैं वो अंदर जा रहे हैं, आप देख रहे हैं। आपने इसको 8 से 10 मिनट्स के लिए जो है वो बेक करना है। 8 से 10 मिनट हो गए हैं, हमारे केक रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसके अंदर टूथपिक डाल के दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल साफ़ है, ये बिल्कुल परफेक्टली कुक हैं। अब इसको थोड़ा सा हमने डिकोर भी कर दिया है। ये देखें जी, टू शेडेड है, नीचे जी वनीला है और ऊपर चॉकलेट है। बहुत ही मज़े के यमी लगते हैं और बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। ये देखें जी, वाह, सॉफ्ट भी बहुत है। ये देखें, थर्टी मिनट्स गुजर चुके हैं, उसके अंदर हमने बना लिए थे जी cupcakes. अब जी हमारे थर्टी मिनट्स के बाद हमारे केक की पोजीशन जो है वो आप देख सकते हैं, माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसको हम चेक कर लेते हैं, बिल्कुल साफ़ है। केक हमारा पक चुका है, रेडी है। अब इसको निकाल लेते हैं। बटर पेपर मैंने रिमूव कर दिया आपके सामने।
अब इसको कट कर लेते हैं। कट करके मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मज़े का केक बनता है। बहुत हॉट है इसलिए कटिंग नहीं हो रही मुझसे। अब ये देखें जी, वाह माशाल्लाह से बहुत मज़े का, बहुत ही सॉफ्ट केक बनता है। बनाएंगे तो आपको लगेगा वाह क्या केक खा रहे हैं। ये देखें जी, मैंने आपको प्रेस करके भी दिखा दिया है। बहुत हॉट है अभी ये। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं जी। मैंने कटिंग इसकी कर दी है। बहुत मज़े की recipe बनती है। आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और कप केक बनाइए, मार्बल कप केक बनाइए और वैसे केक बनाइए और मज़े से खाइए। और बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।